राष्ट्रीय मेला दशहरा 2024 में 12 अक्टूबर को रावण दहन किया जाएगा। रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ के पुतले बनकर तैयार हैं, जिन्हें खड़े करने के लिए बाँस का पेड़ा बनाकर तैयार कर दिया गया है। इस बार रावण, कुंभकर्ण और मेघनाथ के पुतलों की ऊंचाई बढ़ाई गई है। रावण का पुतला 80 फीट, जबकि कुंभकर्ण और मेघनाथ के पुतले 60-60 फीट के होंगे। रावण का पूरा परिवार दहन स्थल पर शुक्रवार को खड़ा हो जाएगा। मेला समिति अध्यक्ष विवेक राजवंशी ने बताया कि इस बार रावण को थ्री लुक में तैयार कराया गया है। रावण खड़ा होने के बाद उसकी झालर कुर्ते की तरह हिलती हुई नजर आएगी। इसकी सजावट में थ्री इफेक्ट डाला गया है। यह तीन डी प्रभाव हर तरफ से एक सा नजर आएगा। वहीं हर बार की तरह रावण गर्दन घुमाने, तलवार चलाने, पलकें हिलाने, होंठ हिलाने जैसे मूवमेंट भी करेगा। पुतले बनाने वाले कारीगरों ने बताया कि रावण का पुतला बनाने में तीन क्विंटल रद्दी, एक हजार बाँस, दो क्विंटल सूतली, डेढ़ क्विंटल मैदा, अस्सी किलो टाट और एक क्विंटल कलर पेपर का प्रयोग किया गया है। कारीगर की 20 लोगों की टीम एक महीने 10 दिन से लगी हुई है। राजवंशी ने बताया कि रावण के पुतले को शुक्रवार को दोपहर तक खड़ा कर दिया जाएगा। इसके लिए दो क्रेन लगाई गई है। फिलहाल गुरुवार को 640 और 1000 बल्ली से पेड़ा तैयार किया गया, जिस पर से रावण के कुनबे को खड़ा करने में गुरुवार को रात भर मजदूर डटे रहे। यह 105 फीट का पेड़ा दो दिन में 20 मजदूरों द्वारा तैयार किया गया है। रावण को खड़ा करने में नगर निगम के निर्माण अनुभाग की पूरी टीम लगी हुई है। वहीं 60 मजदूर तीन शिफ्ट में काम कर रहे हैं। रावण का पुतला फिलहाल टुकड़ों में बना हुआ है, जिन्हें जोड़ा जाएगा, जिसमें 16 फीट का सिर, 40 फीट का धड़, 6 फीट का ताज, 22 फीट के पैर और 15 फीट का लहंगा है। रावण का धड़ जमीन पर लेटा हुआ इतना विशाल लग रहा है जैसे किसी का घर हो। रावण की जूतियाँ नदी में तैरती नाव जैसी लग रही है। रावण की सुरक्षा में निगम के द्वारा छह जवान तैनात किए गए हैं। रावण के पुतले बनकर तैयार हैं, जो अलग अलग टुकड़ों में सिर, धड़ और पैर के रूप में मेला प्रांगण में रखा गया है। वहीं ताज भी अलग से रखा है। ऐसे में बड़ी संख्या में लोग रावण की एक झलक देखने के लिए आ रहे हैं। हर कोई पुतले के साथ सेल्फी लेने की होड़ में है। हालाँकि निगम प्रशासन की ओर से पुतले की सुरक्षा में जवान तैनात किए गए हैं, जो पुतले के पास जाने से लोगों को रोक रहे हैं। राष्ट्रीय मेला दशहरा 2024 के तहत मेला परिसर स्थित विजय श्री रंगमंच पर शनिवार को परंपरागत तरीके से रावण दहन किया जाएगा। मेला समिति अध्यक्ष विवेक राजवंशी ने बताया कि परंपरा अनुसार भगवान लक्ष्मी नारायण जी की सवारी गढ़ पहले से छह बजे रवाना होगी।
दशहरा मैदान पर रियासतकालीन परंपरा से ज्वारा पूजन और श्री सीता जी के पाने का पूजन किया जाएगा। इसके बाद मुहूर्त अनुसार रात सात और एक बजे से सात इक्कीस बजे के मध्य रावण दहन किया जाएगा।